नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में देखेंगे बिहार जन्नलाजच के 10M से क्यों तो वीडियो को अनते तक देखिएगा अगर अभी तक आपने चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल सस्क्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो के अपड़ेट आपको मिलती है ठीक चलिए बढ़ते हैं पहला कोश्चन है बिहार से सर्वधम असोक चक्र किसने जीता है ठीक है आपसने रणधीर बर्मा आपसन भी नलिन बिलोचल सर्मा ठीक है आपसन सी जगननात कौसल आपसन डी इनमें से कोई नहीं ठीक है बिहार में सर्वधम असोक चक किसने जीता है दस सेगन डीजिए सोचिए और बताइए फिर देखते हैं सही उत्तर चलिए देखते हैं सही उत्तर है आपसन ए रणधीर बर्मा बिहार से सर्वधम असोक चक रणधीर बर्मा द्वारा जीता गया ठीक है तो आप सम ए करेक्ट आंसर है ठीक है अगला कुश्चन है अगला कुश्चन है साहित अकादमी द्वारा निम्न लिखित में से किसने सम्मानित किया आप सने उपेंद्र जाब्यास आप संदी नागारजुन आप संसी मधुप आप संदी उप्रोक्त सभी तो साहित अकादमी द्वारा कौन-कौन सम्मानित हो एकौन सम्मानित हो इनमें से ठीक है चलिए दस सकंद लीजिए सोचिए फिर देखते हैं सेवित तर चलिए देखते हैं सही उत्तर सही उत्तर है आप संदी उप्रोक्त सभी को साहित अकादमी द्वारा सम्मानित किया रहा है ठीक है इन सभी को साहित अकादमी सम्मान प्राप्त हुआ है बुकर अग्ला कुज्चन है पतना का सबसे बड़ा इस्टेडियम है ओके आप्सने मोइनल हक स्टेडियम और आप्सन भी मिठलेश स्टेडियम आप्सन c पोस्ट अपिस एंटेंट्रेंबंट एंड इंडोर स्टेडियम आप्सन दी संजय गाधि मीनी स्टेडियम ठीक है चलिए दस सिकन लेजिए और बताएं पतना का सबसे बड़ा स्टेडियम इन में से कौन है दस सेकंड बाद देखते हैं सही उत्तर चलिए देखते हैं सही उत्तर सही उत्तर है आप्शन A मोईनल हक स्टेडियम मोईनल हक स्टेडियम पठना का सबसे बड़ा स्टेडियम है ठीक है आप्शन A करेक्टाल से है अगला कुश्यन अगला question है भागल पूर में आयरुवेदिक कालेज काउन सा है? आफसने सियोकुमारी आयरुवेदिक कालेज आपसनन भी अष्टांग आयरुवेदिक कालेज आफसनन सी टिपबत कालेज आफसन डी महारानी रामेशुरी कालेज चलिए तो भागलपूर में आयरुवेदिक कालेज कौन सा है 10 सिकन लेजिए सोचिए फिर देखते हैं सेयुत्तर चलिए देखते हैं सेयुत्तर सेयुत्तर है आप्शन B अस्टांग आयरुवेदिक कालेज अच्टांग आयर्वेदी काल भागर पूर्ड में इस्थी था ओके आप्शन बी करेक्ट आंसर है अगला कुस्च्छन अगला कुस्च्छन है आरे भट का जन्म कब हुआ आप्शन ए 273 आप्शन बी 373 आप्शन सी 473 आप्शन डी 573 तो दस स्कुन लीजिए और बताइए आरे भट का जन्म कब हुआ फिर देखते हैं सही उत्तर चलिए देखते हैं सही उत्तर सही उत्तर है आप्शन सी 473 आरे भट ने दसमलोग प्रडाली की खोज की थी उनका जन्म 473 इस भी में कुसमपुर बर्दमान पटना में हुआ था तीक है आप्शन सी करेक्ट आंसर है 473 अगला कुशन भीहार का उलेक सरपथम किस ग्र Edwards में मिलता है ठीक है आपसन ऐ इह जुरबेदय आप चनी अथरवـBig आपक संसी साम rebel आप संडी सद पत त्न ग्रहमर अठीक है तो वीहार का उलेक सरपथम किस गरंत में मिलता है 10 seconds लिजीए सोचिए फिर देखते है सही उत्तर चलीए देखते हैं सही उत्तर सही उत्तर है option B तह हो बेद बिहार सब्द का प्रथम उलेख अठर वेद में हुआ था option B अठर वेद ओके चलिए अगला कुश्यन देखते हैं अगला कुश्यन है निम्न लिखित में कौन सी संगीत बिहार में नहीं हुआ ठीक है अप्षन 1 पहली अप्षन 2 दूसरी अप्षन 3 अप्षन 2 चोती ठीक है चलिए 10 सपल लीजिए सोचिए पिर देखते हैं सही उत्तर चलिए देखते हैं सही उत्तर सही उत्तर है चोथी चतुर्थ बौध संगीत का आयोजन कनिष्ट के राजिकाल में कस्मीर के कुंडलवन में हुआ था तो चोथी संगीती बिहार में नहीं हुए थी अगला कुश्चन है नालंदा विश्च्व विद्याले को किसने नस्ट किया आप संगी बक्तियार खिलजी आप संगी अलाउद दीन खिलजी आप संगी जलालुद दीन की रोज खिलजी आप संगी इन में से कोई नहीं ठीक है चलिए दस सकन लीजिए सोचिए कि नालंदा विश्च्व विद्याले को किसने नस्ट किया था फिर दस सकन बात देखेंगे सही उत्तर क्या है चलिए देखते हैं सही उत्तर सही उत्तर है आप संगी बक्तियार खिलजी नालंदा विश्च्व विद्याले को मुहम्मद गवरी के सेना पती बक्तियार खिलजी ने नस्ट किया आप संग ए अगला कोश्चन है बिहार में नुहानी बंस का उधे कि इसके काल में हुआ ओके चलिए आप संग देखते हैं आप संग ए है बहलोल लोधी आप संगी इब्राहिम लोधी आप संसी सीकंदर लोधी आप संगी इन में से कोई नहीं ठीक है चलिए 10 सेकंद लीजिए सोचिए फिर देखते हैं सही उत्तर चलिए देखते हैं सही उत्तर सही उत्तर है आप संसी सिकंदर लोधी बिहार के मद्यकालीन इतिहास में नुहानी बंसका उदय एक महत्पूर्ण यों बिसिस्ट इस्थान रखता है क्योंकि इसके उदय में सिकंदर लोधी 1489 से 1514 इस भी सिकंदर लोधी का सहसंकाल है के सहसंकालीन आवस्ता में हुए राजनायतिक परिवर्तनों से जुड़ा है आप इस्प्लेनेशन दुबारा देख सकते हैं ठीक है आप संसी सिकंदर लोधी करेक्ट आंसर है अगला कोश्यंड आरंग जेब ने बिहार का गवर्णर की से न्यूक किया था अपसन ऐ साइड खा अपसन अपसन ऑ दावत खा खुरी स hawा कुरी ऐसफंसी आपसन गैद मिर्जा यूशूब ठीक है चलिए दश स्सकंद लिजए और बताईए और अंग जेम ने बिहार का गवर्णर किसे नियुक्त किया था फिर देखते हैं सही उत्तर चलिए देखते हैं सही उत्तर सही उत्तर है आपसन भी दाउद खा कुरेशी अंग्रेज ने दाउद खा कुरेशी को बिहार का गवर्णर नियुक्त किया था आपसन भी दाउद खा कुरेशी करेक्ट आंसर है तो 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 चलिए इस वीडियो के दिसक्वेशन पूरे होते हैं उमीद है वीडियो पसंद आया होगा आपके लिए हिल्प उड़ रहा होगा अगर अभी तक आपने चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल सस्क्राइब कर लिजए ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे ठीक है चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तक तक के लिए बाई